एवं अभिनंदन करती हूँ। आज के इस सेशन को प्रारंभ करते हुए मैं कुछ प्रेरणादायक पंक्तियां आप सभी के समक्ष रखना चाहूंगी। धरा हिला धरा हिला गगन गूंजा, नदी बहा पवन चला, विजय तेरी विजय तेरी ज्योति सी जल जला, भुजा भुजा फड़क फड़क रक्त में धड़क धड़क, धनुष उठा प्रहार कर तू सबसे पहला वार कर, अग्नि सी धधक धधक हिरनी सी सजग सजग, सिंह सी दहाड़ कर शंख सी पुकार कर, रुके न तू थके न तू झुके न तू थमे न तू, सदा चले थके न तू रुके न तू झुके न तू। तो इसी के साथ हम सब अपने अंदर एक नई ऊर्जा, उत्साह और उमंग का संचार करते हुए आज के इस सेशन को प्रारंभ करते हैं। सेशन को आगे बढ़ाते हुए मैं हमारे आदर्श भैया को मंच पर आमंत्रित करना चाहूंगी कि वे आए और हम सभी के समक्ष प्रज्ञा गीत को प्रस्तुत करें। धन्यवाद। ओवर टू यू आदर्श भैया।
धन्यवाद बहन, मेरी आवाज आ रही है?
जी भैया जी।
आप सभी को प्रणाम और आप सभी को एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के शनिवार के इस वेब सेमिनार में। जितने लोग भी यहाँ जुड़े हैं सभी से निवेदन करना चाहूंगा कि अगर आप लोग अपने वीडियो को ऑन कर सके तो अपने अपने वीडियो को जरूर ऑन कर लें, क्योंकि अगर हम यहाँ जुड़े हैं तो हमारा ये परिवार है और परिवार में सब जब सामने आके बात करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हर शनिवार को हमारा मिलना, हमें अपने बड़े भाइयों का मार्गदर्शन प्राप्त होता है। और आज हम लोग एक बहुत ही एक बड़े उद्देश्य को लेकर के यहाँ पे आज आज की गोष्ठी रखी गई है। और मित्रों, जैसा कि आपको पता भी है कि DIYA Delhi हर साल एक बड़ा मेगा इवेंट करती है उन सभी सिविल सर्विस की तैयारी करने वालों के लिए, जिसका नाम है युवा अभ्युदय। और इसमें यूपीएससी टॉपर्स और हमारे spiritual scientist doctor Chinmay Pandya sir एवं कैलाश सत्यार्थी जी को इस बार आमंत्रित किया गया है। तो इस विषय पर भी आप लोगों को काफी ज्यादा मार्गदर्शन मिलेगा और इसके बारे में आपको पहले से भी पता है और भी सारी बातें आपको पता चलेगी। तो आज इस समय युवा अभ्युदय, बस ये समझ लीजिए कि जब वो आजादी का समय चल रहा था तो आ, उस समय ना देश में कुछ क्रांतिकारी वीरों की मांग हुई थी। और अगर यहाँ पे उपस्थित जितने भाई बहन हैं सभी से पूछा जाए कि आप अपना नाम बताओ उन उन सारे लोगों का, तो मुश्किल से दस बीस मुट्ठी भरी लोग थे और बाकी लोग को लग रहा था ये कुछ नहीं कर पाएंगे। तो आज उसी प्रकार से ये युवा अभ्युदय में देखे तो हमारे पास कार्यकर्ता हम लोग बस मुट्ठी लोग हैं, लेकिन ये मुट्ठी लोग ही वही क्रांतिकारी हैं जो आने वाले समय में इतिहास रचने वाले हैं। और आज देखिए संभवों में इतने सारे लोग जुड़े हैं दोस्तों, लेकिन इतने सारे में से मात्र यहाँ पर चालीस पचास साठ लोग जुड़ते हैं। बात बड़ी सिंपल है कि दूध को कितना भी खौलाओ तो मलाई बस थोड़ी ही निकलती है। तो आप लोग भले ही देखने में आप लोग साधारण व्यक्ति लग रहे हैं, लेकिन आप विश्वास मानिए कि आप कोई साधारण व्यक्ति है ही नहीं। आपसे परमात्मा बहुत बड़ी काम करना चाहती है, इसलिए संभव में इतने सारे लोग जुड़ने के बावजूद भी सिर्फ आपके अंदर ये प्रेरणा क्यों आई? कुछ तो कुछ इसका साइंस होगा। तो आइए सभी से निवेदन करना चाहूंगा, एक बार गायत्री महामंत्र हमारे साथ साथ बोलने की कृपा करें। कमर सीधी करें, दोनों हाथ गोद में रखें। एक बार गायत्री महामंत्र हमारे साथ साथ। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। बच्चों, बहुत कम ऐसा समय होता है जब परमात्मा अपने काम के लिए हमें बुलाते हैं। बड़ी प्यारी सी प्रज्ञा गीत है, जरा ध्यान से सुनिएगा। हाँ, हो, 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 कि आज युग ने हमें है पुकारा, पीर रोते हुओं की मिटाने। आज युग ने हमें है पुकारा, पीर रोते हुओं की मिटाने। दुख भ्रम में भटकते हुओं को रास्ता नेक सच्चा दिखाने।
चल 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 ओ साथी चल, चल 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 ओ साथी चल, आज युग ने हमें है पुकारा, पीर रोते हुओं की मिटाने, दुख भ्रम में भटकते हुओं को रास्ता नेक सच्चा दिखाने। आसमानों पे उड़ती हवाएं तेरा स्वागत करेगी राहें। रुक गए हम मगर डर के मारे, दुख की छाएगी अनगिन घटाएं, दुख की छाएगी अनगिन घटाएं। इसलिए जाग कर चल दो प्रहरी, सोए वीरों को जग में जगाने। इसलिए जाग कर चल दो प्रहरी, सोए वीरों को जग में जगाने। आज युग ने हमें है पुकारा, पीर रोते हो कि मिटाने। ये धरा वीर जननी रही है, दे रहे युग पुरुष ये गवाही। पुत्र ही फाड़ते माँ का आंचल, आज कैसी मची है तबाही, आज कैसी मची है तबाही। बढ़ के आगे ये दुनिया से कह दो, आ गए माँ की इज्जत बचाने। बढ़ के आगे ये दुनिया से कह दो, आ गए माँ की इज्जत बचाने। आज युग ने हमें है पुकारा, पीर रोते हुओं की मिटाने। दुख भ्रम में भटकते हुओं को रास्ता नेक सच्चा दिखाने। आज युग ने हमें है पुकारा, पीर रोते हुओं की मिटाने। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आदर्श भैया आपका, हम सभी को इतना प्यारा और सुंदर प्रज्ञा गीत सुनाने के लिए कि आज युग ने हमें है पुकारा पीर रोते हुओं की मिटाने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद भैया आपका। अब मैं हमारे इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए आईटी टीम से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि वे आए और हम सभी के समक्ष अभिव्यक्ति वीडियो को प्रस्तुत करें। Over to you IT team.
एक बार की बात है, एक आदमी ने दो बिल्डिंग के बीच में एक रस्सी बांधी। वो दोनों बिल्डिंग काफ़ी ऊँची थी। रस्सी बांधने के बाद उस आदमी ने उस रस्सी के ऊपर कदम रखा और रस्सी पर चलने लगा। नीचे खड़े सारे लोग उस आदमी को देखने लगे और वहाँ पर काफ़ी सारी भीड़ जमा हो गई। वो आदमी धीरे धीरे करके उस रस्सी पर चल रहा था और सारे लोग उस आदमी को इस तरह देख रहे थे, मानो कब वो नीचे गिर जाए। उस आदमी ने आधा रास्ता पार कर लिया, तभी उसका बैलेंस बिगड़ गया। सारे लोगों को यह लगा कि वो नीचे गिरने वाला है, लेकिन वो संभल गया। उस आदमी ने अपना रास्ता कंप्लीट किया और जब वो नीचे उतरा तो सारे लोग तालियाँ बजा रहे थे, चिल्ला रहे थे, सीटियाँ बजा रहे थे। वो आदमी फिर से उस बिल्डिंग पर चढ़ा और इस बार उसने अपने बेटे को अपने कंधे पर बिठाया और फिर से उस दो बिल्डिंग के बीच में बनी हुई रस्सी पर चलने लगा। उसके बेटे ने उसको कसकर पकड़ लिया और अब तो सारे लोग बड़े ही हैरानी से उसे देख रहे थे। वो आदमी जैसे जैसे उस रस्सी पर कदम रख रहा था वैसे वैसे लोगों की धड़कनें तेज हो रही थी। लेकिन इस बार भी उस आदमी ने अच्छे से उस रस्सी को पार कर लिया। जब वो नीचे आया तो उसने माइक लेकर पब्लिक की तरफ़ देखकर कहा, क्या आप लोगों को विश्वास है कि मैं ये फिर से कर सकता हूँ? पब्लिक ने बड़े ही जोश में हाँ कहा। उस आदमी ने फिर से पब्लिक की तरफ़ देखकर कहा, क्या आपको पूरा यकीन है कि मैं ये फिर से कर सकता हूँ? और सारी पब्लिक ने फिर से हाँ कहा। तभी उस आदमी ने कहा तो फिर लाइए, मुझे आपका बच्चा दीजिए। तभी सारी पब्लिक शांत हो गई। उस आदमी ने कहा, जिस तरह मैंने अपने बच्चे को कंधे पर बिठाकर ये रस्सी पार की है, उसी तरह मैं आपके बच्चे को बिठाकर ये रस्सी पार करूँगा। क्या आपको यकीन है? इस बार पब्लिक में से किसी की आवाज़ नहीं आई।
सारी पब्लिक शांत खड़ी थी। तभी उस आदमी ने कहा, अभी तो आपको मुझ पर पूरा विश्वास था कि मैं इस रस्सी को पार कर सकता हूँ, लेकिन अभी किसी को नहीं है। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें जितना विश्वास दूसरों पर होता है, उतना ही विश्वास हमें खुद पर भी करना चाहिए। हमें उतना ही विश्वास खुद पर रखना चाहिए। आप दुनिया से पीछे इसीलिए हैं क्योंकि आप दूसरों को देखकर पूरे विश्वास के साथ ये कहते हैं कि वो कर सकता है, लेकिन आप कभी ये नहीं कहते कि मैं क्यों नहीं कर सकता। यही कारण है कि लोग आपसे इतने आगे निकल रहे हैं और आप वहीं खड़े रहकर देख रहे हैं।
हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद आईटी टीम आपका, हम सभी के साथ अपना ये अभिव्यक्त वीडियो साझा करने के लिए और हमारा उत्साहवर्धन करने के लिए। इससे मुझे कुछ पंक्तियां याद आती हैं कि हौसले बुलंद कर रास्तों पे चल दे, तुझे तेरा मुकाम भी मिल जाएगा, बढ़कर अकेला तू पहल कर, तुझको देखकर काफिला खुद बन जाएगा। इसी के साथ कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए अब मैं हमारे मान-, मनीष भैया जी, जो कि DIYA Delhi के चीफ कोऑर्डिनेटर और हिटैची एनर्जी के मैनेजिंग, हिटैची एनर्जी के सीनियर मैनेजर हैं। आपने आईआईटी और अन्य कई प्रतिष्ठित संस्थानों जैसे Galgotia university, Gautam Buddha university, IIMT में कई मोटिवेशनल सेशंस दिए हैं और आज भी हमें मोटिवेट करते आ रहे हैं। अब मैं हमारे प्रेरणा के स्रोत मनीष भैया जी से आग्रह करती हूँ कि वे आए और हमारा मार्गदर्शन करें। ओवर टू यू मनीष भैया, धन्यवाद।
बहुत धन्यवाद श्रेया जी, मेरी आवाज आ रही है?
जी सर, जी सर।
आ रही है, ओके परफेक्ट। आप सभी को सुबह सुबह देख के जो है हमारी भी ऊर्जा बढ़ जाती है कि आई मीन वो कहते हैं ना कि अ, समुद्र मंथन के बाद कुछ नवरत्न निकल के आए थे, तो आप सबको देख के मुझे ऐसा ही लगता है कि हर एक सैटरडे जुड़ते हैं, कुछ ना कुछ उसको अपने जीवन में उतारने का प्रयास करते हैं और उसमें से जो कुछ निकल के आया है वो आप लोग इस नवरत्न के बराबर ही हैं, ऐसा हमारा मानना है। और ऐसा आप भी मानते होंगे, नहीं मानते हैं तो मानिए। गुरुदेव ने कहा कि बेटा इस दुनिया में सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति आप खुद हैं। ठीक है, आज बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम चाहते हैं उसी गुरु सत्ता का आह्वान करें जिसके संरक्षण में, जिनके निर्देशन में ये कार्यक्रम विगत दस वर्षों से लगातार चल रहा है। तो आप सभी से आग्रह है कि आप जहां भी बैठे हैं बिल्कुल शांत भाव से बैठ जाइए। ये कोई भाषण, प्रवचन, मोटिवेशनल स्पीच नहीं है, ये चिंतन है। हम सभी को अपनों से अपनी बात, अपने अंदर झांकने की ये प्रक्रिया है, है ना। हम लोग अपने अंदर झांक ही नहीं पाते हैं। सबसे बड़ी समस्या ये है। आपसे पूछा जाए किसी के बारे में विचार, तो आप दस मिनट घंटों बोल सकते हैं किसी के बारे में, लेकिन आपको अपने बारे में पूछा जाए तो आप बोल नहीं पाएंगे, क्योंकि हम गोता नहीं लगाते हैं अंदर में। तो ये जो आ, सेशन है, ये अपनों से अपनों को जानने की चीज है, अपनी शक्ति को पहचानने का जो प्रक्रिया है वो Utkarsh Web Talks है। वह शनिवार का वेब टॉक्स है जिसमें हम आप सभी को बुलाते हैं और मंथन करते हैं कि अपने जीवन में हम उतारेंगे और अपने जीवन में हम आमूलचूल परिवर्तन लेके आएंगे। इसीलिए आप सभी जहां भी कनेक्टेड हैं, जिस जहां भी हैं, आप सभी से आग्रह है कि एकांत में स्थिर चित्त होकर के आप बैठ जाइए, अपनी कमर सीधी कर लीजिए, जो एकाग्रता का सबसे पहला लक्षण है। अगर एकाग्रता का आपको प्रयास करना है तो सबसे पहला प्रयास है कि अपनी कमर सीधी कर लीजिए, दोनों हाथ गोद में रख लीजिए, अपनी नेत्र बंद कर लीजिए और ये भाव करें कि हमारा शरीर शांत हो रहा है, स्थिर हो रहा है, रिलैक्स हो रहा है। हमारे शरीर का एक एक कण कण, रोम रोम, हमारा पैर, हमारा पेट, हमारा छाती, हमारा कंधा, हमारा ब्रेन, हमारा मस्तिष्क, हमारे शरीर का एक एक कण बिल्कुल रिलैक्स हो रहा है, स्थिर हो रहा है, बिल्कुल रिलैक्स हो रहा है, कोई स्ट्रेस नहीं है हमारे बॉडी में। ये भाव करें, मन ही मन ये बात दोहराएं कि हे मन, हम शांत होना चाहते हैं। हमारा मन बिल्कुल शांत हो रहा है, स्थिर हो रहा है। हम बिल्कुल शांत हो रहे हैं, स्थिर चित्त हो रहा है। अभी किसी भी प्रकार की हमें कोई समस्या नहीं है, कोई कठिनाई नहीं है। नहीं हमको पढ़ाई का कोई टेंशन है, ना घर का टेंशन है, ना पैसे का है, किसी भी चीज की कोई समस्या नहीं। हम अपने आप में मस्त हैं, मशगूल हैं, शांत हैं। हमारा मन शांत हो चुका है। अब ध्यान करें, उस उगते हुए सूर्य का ध्यान करें, उस उदीयमान सूर्य का ध्यान करें, उस सविता का ध्यान करें। सुबह का समय है, हम सभी वो हिमालय की चोटी को देख रहे हैं। वो हिमालय की चोटी जो बर्फ से ढका हुआ है, चारों ओर सिर्फ बर्फ ही बर्फ दिखाई दे रहा है। उस हिमालय की चोटी को हम देख पा रहे हैं। धीरे धीरे उस चोटी को हम देख रहे हैं, उसके शिखर को देख रहे हैं, उस शिखर के उस पॉइंट को देख रहे हैं। वो हिमालय की चोटी, वो हिमालय का शिखर वहां से थोड़ा थोड़ा मुझे प्रकाश महसूस हो रहा है कि कोई प्रकाश पीछे से आ रहा है। वो प्रकाश कुछ और नहीं, वो सविता का प्रकाश, वो उदीयमान सूर्य धीरे धीरे ऊपर आ रही है, उस हिमालय की चोटी से ऊपर आ रही है। उसका प्रकाश, उसकी किरणें हिमालय के चारों ओर जो सफेद चादर बिछी हुई है बर्फ की, उस पे अब धीरे धीरे वो प्रकाश अपनी छटा बिखेर रही है, अपनी किरणें बिखेर रही है। अब वो प्रकाश, वो किरणें धीरे धीरे हमारे शरीर पे पड़ रही है, हमारे शरीर के रोम रोम में फैल रही है, हमारे शरीर के कण कण में फैल रही है, हमारे शरीर के नस नाड़ी में फैल रही है। उस सूर्य के प्रकाश से हमारा पूरा शरीर, हमारा पूरा मन, हमारा अंतःकरण हील हो रहा है। हम अंदर से स्वच्छ हो रहे हैं, हम पवित्र हो रहे हैं, ऊर्जावान हो रहे हैं, इस दुनिया के सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति बन चुके हैं। इस भाव में डूबते हुए वो सूर्य का प्रकाश हमारे शरीर से निकल रहा है, चारों ओर सिर्फ प्रकाश ही प्रकाश है। इस भाव में डूबते हुए उस उदीयमान सूर्य, उस सविता के आभा मंडल में अपने इष्ट का ध्यान करें। आप जिस भी इष्ट का ध्यान करते हैं उसका ध्यान करें। उसकी किरणें उस सूर्य के माध्यम से हम तक पहुंच रही है, हमारे पूरे शरीर में ऊर्जा भर रही है, हम अंदर से पावरफुल हो रहे हैं, हम अंदर से शक्तिशाली हो रहे हैं। इस भाव में डूबते हुए एक बार गायत्री महामंत्र हमारे साथ साथ बोलने की कृपा करें। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। सभी लोग अपने दोनों हाथों को रब करें, दोनों पाम को रब करें और रब करने के बाद इसमें से जो ऊर्जा निकलेगी, इसमें से जो गर्मी निकलेगी, उसको अपने फेस पे लगाएं और उस ऊर्जा को महसूस करें और धीरे धीरे अपनी आंखों को खोलें। परम पूज्य गुरुदेव, परम वंदनीय माता जी के सूक्ष्म उपस्थिति में यहाँ जुड़े हुए हमारे सारे युवा साथी, भाई और बहन, आप सभी का हम हृदय से स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं और आपके सौभाग्य को सराहते हैं कि आप एक अच्छे कार्य के लिए, आप जीवन में कुछ अच्छा करने के लिए, आप जीवन में कुछ शानदार करने के लिए, जीवन में कुछ महान कार्य करने के लिए आप सब यहाँ जुड़े हैं। हम ऐसी आशा करते हैं।
जितने लोग वीडियो में दिखाई दे रहे हैं वो सजग हैं, उपस्थित हैं, उपलब्ध हैं। जो वीडियो में नहीं दिखाई दे रहे हैं, संभव हो ऑन कर सकते हैं तो ऑन कर लीजिए। हम आपसे थर्टी मिनट्स का टाइम लेंगे, एग्जैक्ट नौ बजे आपको हम फ्री कर देंगे। आपका समय बहुत ही महत्वपूर्ण है, हम ऐसा मानते हैं। आप यहाँ आए हैं तो हमें पूरा विश्वास है कि आपका जीवन तो बदलना तय है, इसको कोई काट नहीं सकता है। आप लोग बिल्कुल चिंता मत कीजिएगा, आप लोग बिल्कुल घबराइएगा मत कि हमने एक बड़ी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, अगर नहीं हुआ तो क्या होगा। एकदम चिंता मत कीजिएगा। आपका इंश्योरेंस हमने करवा रखा है, बड़ी कंपनी से इंश्योरेंस कराया है, छोटी मोटी कंपनी से नहीं कराया। आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य कहते हैं कि बेटा जो हमारा विचार, अभी मेरी आवाज आप आ रही है?
यस यस भैया।
वो लाइट चला गया था तो कहते हैं जब नेटवर्क डिस्कनेक्ट हो जाता है तो सप्लाई बंद हो जाता है, है ना। और जैसे ही सप्लाई बंद हुआ, आप समझ लीजिए मामला कुछ गड़बड़ हो गया है ना। तो इसीलिए कनेक्ट बैठाना अच्छे चीजों से, कनेक्ट बैठाना प्रकृति से, ताकि आपको शक्ति आपके अंदर, आपके अंदर जो ऊर्जा है वो प्रभावित होती रहे, ये बहुत जरूरी है। अभी आपने देखा कि लाइट कट गया, समाप्त हो गया मामला। ऐसे ही एक दिन सबका लाइट कट जाएगा और चार आदमी आएंगे और बोलेंगे राम नाम सत्य है और सबका यही गत्य है, है कि नहीं? जाना है या एग्रीमेंट करवा के आए, यहीं रहना है। तो जितना समय अपने पास है कुछ बड़ा कर जाएं, कुछ अच्छा कर जाएं, कुछ महान कार्य कर जाएं। इस जिंदगी को यूं ही नहीं गंवाना है, आलस्य में, प्रमाद में। भगवान ने हमको वो सारा पोटेंशियल दिया है।
भगवान ने हमको वह सारा पोटेंशियल दिया है, हमको सारा वो ऊर्जा दिया है कि हम जीवन में जो चाहेंगे वो प्राप्त कर सकते हैं। हम जीवन में जो भी हम सब स्वप्न देखते हैं वो आप प्राप्त कर सकते हैं। कहते हैं परम पूज्य गुरुदेव ने एक साहित्य लिखा है, मन के हारे हार है मन के जीते जीत। एक साहित्य लिखा है उन्होंने, मन के हारे हार है और मन के जीते जीते। ये बिल्कुल सौ परसेंट सही है। और आप ऐसा देखेंगे, आप यहाँ आए हैं तो पहले आपके मन में वो भाव आ रहा होगा कि जाऊं कि ना जाऊं। तो एक तो बात ये होगी कि नहीं साहब जाना है, कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा, कुछ अच्छा करेंगे, और आधा काम आपने तभी जीत लिया। फिफ्टी परसेंट आपका काम जैसे ही मन में वो विचार आया आप उसी समय जीत लिए, बचा फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट आप लोग यहाँ पहुंच गए, तो सफलता मिलना सुनिश्चित है। जस्ट एक मिनट दीजिएगा। हम आप सभी से बात कर रहे थे, मेरी आवाज क्लियर आ रही है या नेटवर्क मुझे चेंज करना है? अगर कोई इंडिकेट करेंगे तो बता, बताइए। सही आ रही है मेरी आवाज?
यस सर, आ रही।
सर क्लियर है।
ओके ठीक है, परफेक्ट, ठीक है। तो आपसे बात ये हो रही थी कि हमारे पास में वो सारी पोटेंशियल है, हम जो चाहेंगे वो कर सकते हैं। मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। हेनरी फोर्ड कहा करते थे, if you think you are if you think you are right, I mean if you think you can, you are right, you can. ये बिल्कुल ठीक बात है। अगर आप सोचते हैं कि आप कर सकते हैं तो आपको दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो रोक देवे। किसी भी परिस्थिति में आप कर सकते हैं। If you think you can not, you are right, you can not. तो आपके मन में वो जो भावनाएं आती रहती है ना, दिन में कितनी बार भावना आ जाती है पता नहीं, कर तो रहे हैं, होगा भी कि नहीं होगा, तो मामला गड़बड़ है, तो मामला गड़बड़ है। आपके पास ये होना चाहिए कि हमारे अगर एक सीट भी है तो हमारा तो होना है, ये पक्का है। ये जो द्वंद की स्थिति रहती है ना हमारे अंदर में, है ना, द्वंद रहता है ना, हम लोग तो काफी द्वंद में जीते हैं कि पता नहीं क्या ही करना है।
लेकिन ये विश्वास अगर आ जाए आपके मन में, आप एग्जाम दे करके आए हैं और आपसे जब पूछा जाता है तो आप श्योर नहीं होते हैं कि पता नहीं क्या ही होगा। आप श्योर कब हो सकते हैं? आप श्योर तब हो पाएंगे कि जब हंड्रेड परसेंट आपको तैयारी करनी है और आपकी तैयारी one fifty percent, two hundred percent रहेगा, तो आप क्या बोलेंगे कि अगर एक सीट भी होगा ना तो वो मेरे लिए सुरक्षित होगा। समझ रहे हैं? जब आप भगवान के पास बैठते हैं तो आप क्या कहते हैं, इस बार हम पूरा प्रयास नहीं कर पाए, अगले बार और अच्छे से तैयारी करेंगे, हमारा ये रह गया। जब भी आप एग्जाम देकर के आइए तो आप इंटरव्यू लीजिए लोगों से, तो वो क्या बोलेंगे, ये रिवीजन के लिए छूट गया था, वो ऐसा छूट गया था इसलिए ऐसा रह गया, अगले बार और अच्छे से तैयारी करके जाएंगे। ठीक है, तो हमारा ऐसा मानना है कि आपकी तैयारी जिस क्षेत्र में भी हो, सौ परसेंट हो, पूरे तरीके से हो, पूरे मनोभाव के साथ हो, अगर वो आप करने में कामयाब हो गए तो आपको कोई रोक नहीं सकता था। विवेकानंद एक बड़ी अच्छी बात कहा करते थे कि सफलता का तो एक ही पैमाना है, और वो क्या है कि आप एक विचार लो, उसके बारे में सोचो, उसके वो आपके शरीर के हर एक आ, खून में, आपके जर्रे जर्रे में वही विचार चलना चाहिए ट्वेंटी फोर आवर। आप देखेंगे कि आपको कोई रोक नहीं सकता, आपको कोई सफल होने से रोक नहीं सकता। ये बात बहुत सच है। लेकिन हमारे सामने दिक्कत क्या है, अगर आपसे पूछा जाए कि आपको पढ़ने के अलावा भी कोई काम है क्या, या खेती करना है, मजदूरी करना है, ऑफिस जाना है, फिर पढ़ना है, तो जो वर्किंग करके करते हैं उनके लिए अलग बात है, लेकिन जो स्टूडेंट है उनके लिए तो इससे इम्पोर्टेंट काम कुछ नहीं है। अगर आपने छह घंटे सात घंटे की पढ़ाई नहीं करी तो आप मान लीजिए कि आप तो अपराध कर रहे हैं, आप पाप कर रहे हैं। क्यों? इसीलिए कि आपका ये जो समय है ना, ये बहुत ही क्रिटिकल है। यही आपको डिसाइड करेगा कि आपको कहाँ जाना है। दो बातें हैं, चाहे तो ये डिसाइड करेगा कि हम कुछ बड़ा सोच रहे थे, कुछ छोटा ही करके हम संतोष कर लेंगे। जीवन हमारे मुझे मिला है भगवान का, कुछ बड़ा कर सकते हैं तो हम सोचेंगे चलो किसी तरह से अपना जीवन काट लें, ये भी संभव हो सकता है। आपके मन में ये भाव आ सकता है कि भगवान ने हमको ये दिया है, जीवन दिया है, तो कुछ बड़ा करेंगे, नहीं तो नहीं तो जनरली क्या होगा, जनरली बस इतनी सी बात होगी, बहुत मेहनत करेंगे, मशक्कत करेंगे तो एक छोटी मोटी नौकरी मिल जाएगी। एक नौकरी मिल जाएगी, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद तैयारी होने लगता है, शादी की तैयारी होने लगती है। शादी करना जरूरी है, मुझे एक अच्छा हस्बैंड मिल जाए, मुझे एक अच्छा वाइफ मिल जाए, है ना। कुछ दिन तक तो ठीक रहता है, महीने छह महीने साल भर तक तो ठीक रहता है, समस्या उसके बाद खड़ी होती है। ठीक है, उसके बाद जो समस्या होता है तो हमने देखा है, खैर हमने तो हजारों लोगों की काउंसलिंग करी, आज से नहीं बीस वर्षों का एक्सपीरियंस है। जो हम बता रहे हैं वो सूत्र बता रहे हैं, है ना। कितने लोगों का हमने काउंसलिंग किया है, हमने देखा है, हर दिन मर रहा है वो, हर दिन परेशान है, हर दिन स्ट्रेस में है, समझ नहीं आ रहा है कहाँ जाना है, क्या करूं नहीं करूं। लेकिन हमारे पास इतना जबरदस्त सूत्र है, इतना जबरदस्त फॉर्मूला है कि अगर अपने जीवन में अपनाएंगे तो आप बड़े आदमी बनने की तो बात ही छोड़ दीजिए, बड़ा आदमी बनना, पैसा कमाना, घोड़ा लाना, गाड़ी लाना, ये बाय प्रोडक्ट है। हमारा जीवन का तो एक बड़ा उद्देश्य है जिसके लिए हमारा जन्म हुआ है। हम नौकरी करने के लिए थोड़े ही पैदा हुए। आप बोलिएगा भैया भड़का रहे हैं, नौकरी नहीं करना क्या? नौकरी करना है, घबराइए नहीं। एक मिनट थोड़ा नेटवर्क में चेंज करता हूं। अभी आ रही मेरी आवाज? हाँ, तो मैं आपसे बात ये कर रहा था कि हमारा जीवन का उद्देश्य नौकरी करना नहीं है, इसलिए नहीं जी रहे हैं कि बारह घंटा काम करेंगे ऑफिस में जाके, इसलिए जी रहे हैं क्या?
जी भैया।
पेट भरने के लिए जी रहे हैं, दो रोटी मिल जाए उसके लिए जी रहे हैं, उसके लिए नहीं जी रहे हैं। ये जो नौकरी है ये साधन है, हमारे जीवन के उद्देश्य को पूरा करने का एक साधन बस मात्र है। और वो तो आपका पूरा हो जाएगा, वो आपका एक साल, डेढ़ साल, दो साल में हो जाएगा, आप चिंता मत कीजिए, आप मेहनत करते रहिए, आपको कोई काट नहीं सकता। जैसा कि हम बताते रहे हैं कि सफलता का दो पैमाना है, एक पुरुषार्थ है। पुरुषार्थ का मतलब, पुरुषार्थ का मतलब मेहनत, वो लिमिट आपको क्रॉस करना पड़ेगा, आपको मेहनत तो करना पड़ेगा। अगर कोई बाबा ऐसा आ जाए आपके पास और वो बोले कि ऐसा है तुम्हारा यूपीएससी फंसा।
ओह सॉरी, मेरी आवाज अभी आ रही है क्या? अभी आ रही है मेरी आवाज?
जी भैया। जी जी जी।
लाइट लाइट बार बार जा रही है ना, तो वो डिस्टरबेंस हो रहा है। खैर मेरी आवाज तो आ रही है, ठीक है। तो हम ये कह रहे थे कि जो हमारा उद्देश्य है जीवन का, वो हमारे जीवन का उद्देश्य से बस नौकरी ले लेना मात्र नहीं है। ये तो आपको मिल जाएगा, आप मेहनत करेंगे, पुरुषार्थ करेंगे तो आपको मिल जाएगा। आपने सर्वे किया है कि कितने लाखों लोग एग्जाम देते हैं और उसमें कुछ ही लोगों का सिलेक्शन हो पाता है। जबकि ऐसा नहीं है कि जिसका पांच नंबर कम था उसने कम मेहनत किया था, जिसका सिलेक्शन नहीं हो पाया। जिसका दस नंबर कम था उसका जो है सिलेक्शन नहीं हो पाया क्योंकि उन्होंने मेहनत नहीं किया। मेहनत उतना ही किया, लेकिन गड़बड़ कहाँ हो गया कि उसको प्रकृति का साथ नहीं मिला, जिसको कहते हैं लक फैक्टर। मेंस निकालने तक आपका मेहनत है, लेकिन उसके बाद जो है ना वो प्रकृति के साथ की जरूरत पड़ती है। और मेंस में भी आपको अच्छा क्वेश्चन मिल गया तो क्या है, कहते हैं ना लक फैक्टर काम किया। लक लक कुछ कुछ नहीं होता है, आपने जो बोया है आप वही काटेंगे, ये बात तय है। तो दो पैमाना है, दोनों को नहीं भूलना। एक पुरुषार्थ मतलब मेहनत करने का कोई विकल्प नहीं, दूसरा प्रकृति का साथ, भगवान का साथ। अच्छा कार्य करेंगे तो आपको प्रकृति का साथ मिलेगा ही मिलेगा, सौ परसेंट नहीं हजार परसेंट ये कंफर्म्ड है, इसको कोई काट नहीं सकता। दूसरी बात, जो पुरुषार्थ की बात है वो आप लोग मेहनत कर रहे हैं। अगर आप मेहनत नहीं कर पा रहे हैं, अगर आप मेहनत नहीं कर पा रहे हैं तो क्या समस्या है आपको? समस्या एक ये है कि वो तो ठीक है, हमने हमको अच्छा टीचर भी मिल गया, हमको अच्छा कोचिंग भी मिल गया, अच्छा सब चीज मिल गया, लेकिन अब हमारे साथ समस्या ये है कि हमको पढ़ने का मन नहीं करता। अब हमारे साथ समस्या ये है कि हम रात भर जो है गर्लफ्रेंड से बात किए हैं, हमारे पास समस्या ये है कि हम बॉयफ्रेंड से बात किए हैं। ये समय बहुत क्रिटिकल है आप सभी के लिए, आप मान के चलिए। इस समय में थोड़ा सा भी आप समय बर्बाद करेंगे तो आप सोच लीजिए कि आप मर्डर कर रहे हैं अपने आप। आपसे महत्वपूर्ण व्यक्ति कोई नहीं है। मैं बता दूं आपको, एक घटना में बताता हूं। एक बार क्या हुआ कि मुखर्जी नगर में हमारा हर एक संडे क्लास होता है, जिस तरह से आप लोगों से बात करते हैं। तो संयोग से क्या था कि उस दिन बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड दोनों आ गए क्लास में, हमारे क्लास में, और हम समझा ही रहे थे। वो लड़का बेचारा भड़क गया, अरे क्या बात कर रहे हैं, ऐसा थोड़े ही है, मिल के भी कर सकते हैं। कनिष्क कटारिया देखिए, गर्लफ्रेंड के साथ तैयारी किया था, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि देखिए वो एक्सेप्शन अलग है और वो माइंडसेट अलग होता है, लेकिन जनरली लोग नहीं कर पाते। मैं बता रहा हूँ, अपने समय को लोग किल करते हैं और इतना किल कर जाते हैं, इतना किल कर जाते हैं कि बाद में उसको एहसास होता है कि हमने बहुत बड़ी गलती कर दी। तो ये जो समय है, ये समय बहुत क्रिटिकल है, क्योंकि क्या है, हम ऐसे जगह पे बैठे हैं कि हमारे पास में बहुत सारे इन आते रहते हैं समस्याएं कि भैया ऐसा हो गया, ये हो गया, उसने उसको ऐसा बोल दिया, इसलिए हम अपने अनुभव से आपको बता रहे हैं। ठीक है, ये समय बहुत क्रिटिकल है। ये एक बार समय हाथ से चला जाएगा तो हाथ मलते रह जाएंगे, आपको लगेगा कि काश थोड़ा सा हम अपने आप को बचा ले गए होते। हमने क्या कहा कि मेहनत करना है, ये सबको पता है, लेकिन हमको मन नहीं करता, हम डिस्ट्रैक्ट हैं, हमारा मन इधर उधर भाग रहा है। मन कैसे भाग रहा है? मन भाग रहा है जैसे छोटी मोटी समस्याएं घर में आ गई, ठीक है, आती है ना। मान लीजिए आपको बाहर है चाहे घर में ही है, तो आपको समस्या आ गया कि पड़ोसी ने ऐसा बोल दिया, हमारे रिलेटिव ने वैसा बोल दिया, उसने ऐसा कर दिया, अब लगे हम उसका समाधान करने। समाधान उसमें नहीं है, समाधान इसमें है कि हम छह घंटे की पढ़ाई कर रहे थे तो हम दस घंटा पढ़ेंगे आज से।
भैया आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही है।
अच्छा, आवाज नहीं आ रही है क्या? एक मिनट, नेटवर्क मैं चेंज करता हूँ। अभी आ रही है? अभी आ रही है आवाज? अभी कंफर्म कीजिएगा। अभी आ रही है? हाँ ठीक है, ओके। तो मैं ये कह रहा था कि देखिए, समस्या का समाधान आप सभी के लिए ये नहीं है कि कोई छोटी मोटी समस्या आ गए तो लगे हम उसमें इन्वॉल्व हो गए। समस्या का समाधान उसमें नहीं है। मैं एक बार चीज बार बार बताता हूँ कि एक मुखर्जी नगर में एक लड़का था, उसके घर में ना बगल वाले बहुत परेशान करते थे। आप लोगों को भी परेशान करते होंगे, सबका समस्या रहता है कि उसने ऐसा बोल दिया। हमारे पास फोन आता है, पता है, हमारे पास फोन आता है कि भैया उसने मुझे गाली दिया है, उसने मेरा जमीन थोड़ा ले लिया, आप थोड़ा, आपका पहचान है आईएएस आईपीएस के पास, थोड़ा आप फोन कर दीजिए हमको, ठीक है। तो एक ऐसा ही घटना है। तो वो लड़का तैयारी करता था, तो घर से फोन आए कि अरे वो गाली देता है, तुम किसी लायक के नहीं हो, तुम जो है कुछ करता भी नहीं है, दोस्त चार साल से पड़ा हुआ है वहां, ऐसा है वैसा है। अब दूसरा लड़का रहता तो क्या करता, बोलता भैया बर्दाश्त से बाहर है, मैं जाता हूँ घर, अभी मैं बताता हूँ बगल वाले को, मुझे पहचानता नहीं, तो चल देता। तो उसने क्या किया, उसने बोला नहीं, वो इग्नोर करता रहा, इग्नोर करता रहा, क्योंकि वो व्यक्ति जानता था कि समाधान इसमें नहीं है कि मैं भी जाकर के उसको चार गाली दे दूं और मैं भी डंडा लेकर के खड़ा हो जाऊं। और संयोग से उसका मेंस निकल गया और संयोग से उसका, उसका क्या हुआ कि इंटरव्यू होना था उस लड़के का, और इंटरव्यू होना था और उसके फादर का डेथ हो गया। ठीक है, उसी इंटरव्यू के टाइम में उसके फादर का डेथ हो गया। और जब डेथ हो गया तो एक दिन पहले डेथ हुआ उसके फादर का। उसकी माँ ने, माँ, माँ को सबने बोला कि फोन करते हैं आपके बेटे को, तो बोला ऐसा काम गलती से भी कोई नहीं करेगा, एक नुकसान तो कर चुके हैं, दूसरा नुकसान हम नहीं करना चाहते। अब समझ रहे हैं, माँ का भी समझदारी देखिए। तो माँ ने बोला कि मैंने एक नुकसान तो कर दिया, हमारा पति चला गया, अब दूसरा नुकसान हम नहीं करना चाहते हैं। बोला थोड़ा वेट कर लेते हैं। वो जो लाश था उसको बर्फ में डाल दिया गया और जैसे ही इंटरव्यू खत्म हुआ उसको फोन गया कि तुम आ जाओ। और फिर जो है सारा जो नित्य क्रिया होता है, सारा चीज होता है, उन्होंने किया जो करना है। और उसके बाद जो रिजल्ट आया वो लड़का सीधे आईपीएस बन गया। और उसके बाद माँ को बोला कि कौन कौन तुमको गाली दे रहा था जरा बताना। तो बगल वाले जितने भी लोग हैं सब पहुंच के, हम तो बचपन से ही कहते थे ये लड़का बहुत चाकू है, तेज है दिमाग इसका, मैं तो पहले से बोल रहा था, हम तो कभी लड़ाई किए ही नहीं आपसे, हम तो सहयोग में हैं। मैं बता नहीं सकता हूं, अपने टीम में आ, एक भाई है हमारे शुभम जी, जो आज आईपीएस हैं झारखंड में, तो वो बता रहे थे हमको कि भैया मैं क्या बताऊं, जैसे ही मैं गांव पहुंचा, मतलब हम अपने कंट्रोल में थे ही नहीं। मतलब एक होता है ना कि अपने हिसाब से चलना, बोले अपने हिसाब से हम चल ही नहीं पा रहे थे, क्योंकि सीधे हमको कंधे पे उठा लिया गया था। अब कंधे पे उठा के पूरा गांव जो है, पहले बोला कि तो अबीर और ये सारे चीज से जो है पूरा ये हुआ, बैंड पार्टी हुआ और ले गया कहाँ कहाँ घुमाया उसको। बोला मैं तीन दिन के अंदर में भागा हूं गांव से कि जान बचेगा तो फिर जो है सेलिब्रेट करेंगे बाद में। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है, आप समझ ही नहीं रहे हैं कि आप कितना बड़ा कार्य का, कार्य को अंजाम देने जा रहे हैं। आपको अंदाजा नहीं है इस बात का। अगर इस बात का अंदाजा हो जाए कि आप कितना बड़ा कार्य करने जा रहे हैं, तो आप समय बर्बाद करेंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता। क्योंकि हम, मुझे ऐसा लगता है कि पढ़ने से आसान काम कुछ नहीं है। क्या ही है पढ़ने के लिए? पढ़ने के लिए जो बेसिक सूत्र है मैं बता देता हूँ। थोड़ा खान पान पे आपको संयम रखना, ऐसा नहीं कि ठूस लेना है पूरा, दो रोटी की जगह पांच रोटी खा लेना है, ठीक है। खान पान पे आपको संयम रखना है, खान पान पे आपका, आपका दिनचर्या पे संयम रखना है, आपको ध्यान करना है, आपको प्राणायाम करना है, आपको योग करना है ताकि आपकी फिटनेस बनी रहे।
आप समझ रहे हैं हम क्या कह रहे हैं? आपको ये देखना है कि हमको पढ़ाई में किस किस चीजों का हेल्प मिलेगा, उस उस चीज को अपनाइए। ठीक है, आप सेलेक्ट हो जाइए ना, आपसे बड़ा कार्य कराना है हमको। हम तो चाहते हैं कि जाइए किसी डिस्ट्रिक्ट में तो उस डिस्ट्रिक्ट का दिशा और दशा बदल दीजिए आप। आपके हाथ में बहुत कुछ है, मैं बता रहा हूँ, आप कोई साधारण व्यक्ति नहीं है। यही कारण है कि आप सभी को जो सेलेक्ट करने का कारण ये नहीं है कि हम कोचिंग चला रहे हैं। संभवम कोई कोचिंग नहीं है, संभवम प्रतिभाओं को ढूंढने का एक जरिया है। समझ रहे हैं? आज देखेंगे कि आज हम जहां बैठे हैं, आपको ये पता होना चाहिए कि हम एक रुपया लेते नहीं, बल्कि हम हर एक महीने देते हैं, इस अपने पॉकेट से खर्च करते हैं, पैसे देते हैं, समयदान देते, अंशदान देते, सब कुछ लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि ये प्रतिभाओं को आमंत्रण किया जा रहा है। गुरुदेव ने एक साहित्य लिखा है, महाकाल के प्रतिभाओं का आमंत्रण। आप सभी आने वाले समय में ऐसे ऐसे इतिहास रचेंगे कि लोग उदाहरण के रूप में उसको देखेंगे। आप घबराइए मत, आप चिंता मत कीजिए, एक ही काम करना है आपको, बहुत संयम के साथ कुछ सूत्र को अपनाना है। सुबह आपको ध्यान करना है, योग करना है, प्राणायाम करना है, अपने दिमाग को ना जगह पे लाना है। ये जो दिमाग में नाइन्टी परसेंट टाइम जो अश्लील चिंतन चलता रहता है, उसको कौन ठीक करेगा? हमेशा जो है आलूल जलूल चीज चलता रहता है। और नहीं कहीं जाने की जरूरत नहीं है, घर में आप मोबाइल निकालिए और सारा सत्यानाश जो तो वहीं बैठा हुआ है, कहीं जाने की जरूरत नहीं। तो तय है ना, अपने आप को कैसे बचाइएगा आप, कैसे आपका मन लगेगा? जब तक सुबह आप नियमित ध्यान नहीं कीजिएगा, नियमित आप जप नहीं कीजिएगा गायत्री मंत्र। गायत्री मंत्र आपको क्या लगता है कोई बाबा बनने का विधा है क्या? कि गायत्री मंत्र बाबा बनने का विधा नहीं है, गायत्री मंत्र क्रांतिकारी बनने का विधा है। मैं बता रहा हूं, जिसने भी किया उसको इतना मिला, इतना मिला, वो संभाल नहीं पाया। मैंने कई बार बताया है, फिर से बता देता हूं, जो गायत्री मंत्र नियमित आधे घंटे सूर्य का ध्यान के साथ करे तो पहला चीज मिलता है, वो मिलता है आयु। ये ना मेडिसिन है, मेडिसिन समझते हैं, टेबलेट लेता है तो कैसे प्रभाव पड़ता है, ये मेडिसिन है कि आपके मन को, आपके शरीर को हील करता है गायत्री मंत्र। ये आपको बीमार नहीं पड़ने देगा। छोटा मोटा खांसी खांसी वगैरह आ, आ सकता है, लेकिन कोई मेजर डिजीज नहीं होने देगा आपको। आप उससे बच जाइएगा। और जब तक शरीर नहीं ठीक रहेगा तो आप क्या ही पढ़ाई कीजिएगा, क्या ही जीवन में कर पाइएगा। आयु कहा जाता है, जो गायत्री मंत्र करता है उसे कभी अकाल मौत नहीं होती। अकाल मौत समझते हैं? इंश्योरेंस हो रखा है आपका। आयु, प्राणं, प्राण, आपके अंदर प्राण ऊर्जा बढ़ जाती है। प्राण का मतलब समझते हैं? प्राण का मतलब ये नहीं कि हमारा प्राण निकल गया, नहीं। प्राण का मतलब होता है कि आपकी मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हो जाती है, आभा मंडल, आपके अंदर एनर्जी लेवल बढ़ जाता है, आपकी, आपका जो अट्रैक्शन इतना बढ़ जाएगा ना कि आप पांच लाइन किसी से बात कीजिएगा ना तो लोग जो है ना एकदम मोहित हो जाएंगे। फील करते हैं आप ये चीज?
जीते जागते उदाहरण है हम, बोलने का सहूर नहीं था हमको, ठीक है, कभी छूटा नहीं हमारा ये, कभी नहीं। आप तो अपने परिवार के लोग हैं हमारे, इसलिए मैं अंदर की बात बताता हूँ। आयु प्राण प्रजांग, प्रजांग समझते हैं? प्रजांग का मतलब होता है कि आप बहुत लोकप्रिय हो जाइएगा बाय डिफॉल्ट, ऐसा प्रक्रिया हो जाएगा आपके पास। सबका होता है ना, सबका क्या उद्देश्य है, मैं पैसा कमाऊं, यश कमाऊं, नाम कमाऊं, यही होता है ना मेजरली मेजरली। आप बहुत लोकप्रिय हो जाइएगा। आयु प्राणंग प्रजांग पशु, आपको पशु मिलेगा। पशु समझते हैं, हाथी घोड़ा। पुराने समय में कैसा होता था कि आपको कहीं सवारी करके जाना है तो बड़े लोग जो राजा राजवाड़े होते थे, हाथी हुआ करता था, घोड़ा होता था जबरदस्त। तो आज क्या है हाथी, बीएमडब्ल्यू, आज क्या है मर्सिडीज, आज क्या है बड़ी बड़ी गाड़ियां, लग्जरी गाड़ियां जो आप देखते हैं रोड पे, आपको भी लगता है ओ मजा ही आ जाता है, एक बार मैं भी बीएमडब्ल्यू पॉर्शे ले लेता और ये ले लेता, मजा ही आ जाता। ये सब चीज बाय डिफॉल्ट। पशु, पशु मतलब गाड़ी घोड़े। कीर्ति, कीर्ति, आपकी कीर्ति की जो आपका जो कीर्ति है चारों दिशाओं में फैल जाएगी। जो गायत्री मंत्र करता है उसका तीन किलोमीटर कवर करता है रेंज, मतलब उतने रेंज को प्रभावित करता है। एक बार गायत्री मंत्र करने से एक लाख दस हजार हर्ष एनर्जी निकलता है। तो आपको आपकी ही कल्याण नहीं हो रहा है, वो चारों ओर के वातावरण को बदल रहा है, है ना। कीर्ति ब्रह्म वर्चस्वं, मतलब आपके अंदर भगवान का गुण आने लगेगा, देवता का गुण आने लगेगा। देवता कौन होता है? देवता वो होता है जो देने वाले की, देने की प्रवृत्ति डेवलप होती है, और लेवता लेने वाले की जो प्रवृत्ति डेवलप होती है। गुरुदेव ने एक बुक लिखा कि बेटा बिना कर्ज लेके मत मरना, कभी भी कर्ज लेके मत मरना, वो आपको चुकाना पड़ेगा। आज चुकाइए, अगले जन्म में चुकाइए, उसके अगले जन्म में आपको चुकाना। कर्ज लेके मत जाओ, कर्ज लेके मत जाओ। आपके ऊपर बहुत सारा कर्ज है, पता है आपको? आपके ऊपर सबसे पहले कर्ज किसका है? आपके माँ पिता का कर्ज है, है कि नहीं? आप कल्पना कर सकते हैं कि आप जो आपका जो ये खून, हड्डी, मज्जा और छह फीट का शरीर कहाँ से आया है? उन्हीं का मेहनत है जो आप खड़े हैं, पता है ना? आप अभी भी जो है पल रहे हैं उन्हीं पे। कितना बड़ा कर्ज कभी उनका रिटर्न नहीं कर सकते। गुरुदेव ने कहा कि अगर नहीं किया ना तुम रिटर्न, तो क्या होगा तुम्हारे साथ? तुम्हारा बाप बनेगा धोबी या तुम बनेगा गधा अगले जन्म में। और फिर बाप मारेगा कपड़ा लोड करके तुम हुआ तुम्हारे ऊपर, फिर आवाज आएगा तुम्हारा। तो कर्ज लेके मत जाना। कर्ज लेके आप क्या कर्ज लौटा सकते हैं? जैसे मान लीजिए आप कुछ बन गए, तो जनरली आप देखते हैं ना, लोग माँ पि-, माता पिता को डांट देते हैं, क्या तुमको समझ में नहीं आता है, हमको बहुत काबिल है, हम बहुत बड़े हो गए, हमको बड़ा नॉलेज है। वो भले से गलत बोल रहे हैं, लेकिन सम्मान करना सीखिए। कोई बात नहीं, गलत बोल रहे हैं कोई बात नहीं, थोड़ा अच्छे से समझा देंगे, अरे माँ ऐसा नहीं ऐसा कर लेते हैं, ये नहीं ये कर लेते हैं, और पिताजी ऐसा नहीं ऐसा कर। आखिर लगे पिताजी को समझाने के मैं आईएएस का तैयारी कर रहा हूँ कि आप आईएएस की तैयारी कर रहा हूँ, ज्यादा जानते हो आप। नहीं, आप उनको सम्मान करना है, उनके लिए बहुत कुछ करना है। आप उनका फोटो रखिए साथ में, आपको समझ में आएगा कि वो आपके लिए कितना सेक्रीफाइस किए हैं। एक तो वो रिटर्न करना है आपको। दूसरा रिटर्न क्या करना है, आप जहां अभी पहुंचे हैं उसमें समाज की बड़ी भूमिका है, मानते हैं ना। आज, आज अगर DIYA Delhi नहीं होता, आज संभवम नहीं होता, तो ये बात मानते हैं कि आपके जीवन में कुछ बदलाव तो आया है DIYA Delhi के माध्यम से, गायत्री परिवार के माध्यम से, संभवम के माध्यम से, कुछ तो बदलाव आया होगा। तो समाज ने दिया है ना आपको, तो आप नहीं रिटर्न कीजिएगा। नहीं मैं तो रिटर्न नहीं करूंगा, मैं तो लेके धीरे से जो गली से निकल जाऊंगा, ऐसा नहीं होता है। आप पे वो कर्ज आ गया, नीचे में पोस्टर के नीचे में स्टार लगा होता है, आप देखेंगे कहीं भी शर्तें लागू, ठीक है, शर्तें लागू हो जाता है। तो ये शर्तें लागू है भगवान के क्षेत्र में, आपने आपको आपने आपके पास कर्ज है तो आपको लौटाइए, मैं बता रहा हूं, और घाटे में नहीं रहिएगा, ये तो मैं बता देता हूं आपको, ये घाटे का सौदा नहीं है। ईश्वर के साथ साझेदारी हर दृष्टिकोण में मुनाफे का सौदा है। गुरुदेव ने साहित्य लिखा है, पढ़िए जाके। हम घाटे में नहीं है, हम अंशदान देते हैं, हम समयदान देते हैं, हम घाटे में, हम घाटे में नहीं है, हम बनिया आदमी हैं, पूरा तौलते हैं, दिन भर मजदूरी करते हैं, शाम में भगवान से मांग लेते हैं, मेरी आज की मजदूरी पूरी हुई, अब मेरा जो है मजदूरी दे दो, तो वो देते हैं, आपको भी मिलेगा। अब क्या कर सकते हैं आप, देखिए मैं बताता हूं। पढ़ने का मैंने बताया आपको, उससे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। दूसरा बोला कि पढ़ने के लिए क्या चाहिए हमको, सुबह योग करना है, ध्यान करना है, प्राणायाम करना है, जरूरत पड़े तो 10 मिनट दौड़ लगा के आइए बाहर से, ताकि आपका आलस्य दूर हो। ठीक है, अभी तो बहुत ठंडा लग रहा होगा आप लोगों को ना, लेकिन कोई बात नहीं, अब धीरे धीरे ठंडा जा रहा है, आलस्य को त्यागिए। उसके बाद खान पान पे संयम रखिए, ध्यान प्राणायाम कीजिए। और एक चीज हम आपको बताते हैं, देखिए क्या होता है कि हमारा जो जन्म हुआ है ना, समय जो है ना बहुत विशेष होता है। हर एक समय एक समान समय नहीं रहता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि ऐसा समय आता है जो बड़े सौभाग्यशाली होते हैं जिस समय आपका जन्म होता है। तो ये जो समय है इसके बारे में कहा गया है, अगर आप लोग फिलोसोफर टाइप के हैं, अब पढ़ते हैं खूब, तो आपको पता होगा कि ये समय मानव सभ्यता के इतिहास में नहीं आया था और ना आएगा। ये एक बहुत बड़े बदलाव का समय है। इस समय में अगर कुछ भी आप अच्छा कर लेते हैं, कुछ भी अच्छा कर लेते हैं, तो आप ये मान के चलिए कि आपको कोई अच्छी जिम्मेदारी मिल जाएगी। आप पता नहीं मोटे चश्मे से देख रहे होंगे, लेकिन सूक्ष्म दृष्टि से देखिएगा तो बहुत तेज गति से बदलाव हो रहा है। और आने वाले समय में इतनी क्रांतियां होने वाली है, इतनी क्रांतियां होने वाली, रेल के डब्बों की तरह क्रांति होगी। परम पूज्य गुरुदेव ने कहा कि बेटा इतनी क्रांति होगी, उसको संभालने वाला व्यक्ति चाहिए। कौन संभालेगा? हम ही आप संभालेंगे और कौन संभालेगा? तो उसके लिए आज मैंने बोला और कल सुबह से आप महान व्यक्ति हो जाइएगा, ऐसा नहीं है। ये एक लंबी जर्नी। तो इसीलिए क्या होता है कि जैसे पढ़ते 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 हम थक जाते हैं, तो हमको होता है ना कि नहीं दस मिनट हम किसी मित्र से बात करें, कहीं फोन पे बात कर लें। तो आप जो ब्रेक मिलता है ना, उस ब्रेक को आप अच्छे कार्यों में लगाइए, आप इधर उधर मत बर्बाद कीजिए, अच्छे कार्यों में लगाइए। आप कहाँ लगा सकते हैं? हमने क्या कहा कि ये समय बहुत बड़े परिवर्तन का समय है, ये तेज गति से परिवर्तन हो रहा है। तो आप समाज में कुछ बोना स्टार्ट करो, एक घंटे ही बो, नियमित बो, और उसके बाद जो आप काटोगे ना, आप संभाल नहीं पाओगे। मैंने कई सारे एग्जाम्पल है अपने ग्रुप में। एक मेरे भाई थे, भाई हैं जो खूब काम करते थे। वो क्या करते थे, उनको मैंने बोला, जब पहले दिन आए तो बोले भैया मैं क्या करूं, तो हम बोले आप खूब मन लगा के पढ़िए। बोले दूसरा काम, तो बोले दूसरा काम आप ये करो कि आपके बगल में झुग्गी है, तो बोले हाँ भैया झुग्गी है, तो आप शाम में एक घंटा उस बच्चों को टाइम दो, पढ़ाओ जाके। तो बोला ठीक है भैया। तो पढ़ाने लगा वो लड़का रेगुलर पढ़ाने लगा, पढ़ाते पढ़ाते एक बार क्या हुआ कि हमने एक बुलाया था, एक व्यक्ति को बुलाया था अपने इसी कार्यक्रम में, दिया के कार्यक्रम में, और संयोग से वो व्यक्ति जो है बीपीएससी का मेंबर बन गया बाद में, ठीक, वो बीपीएससी का मेंबर बन गया। वो व्यक्ति संस्कार शाला चला रहा था, बच्चों को पढ़ा रहा था, और बीपीएससी में मेंस में थोड़ा कम मार्क्स आया था, लेकिन इंटरव्यू के लिए सिलेक्शन हो गया था। जब वो इंटरव्यू में गया तो उससे पूछा गया कि आपका क्या हॉबीज है और ये है, तो उसने बताया कि डिवाइन इंडिया यूथ एसोसिएशन के माध्यम से हम बाल संस्कार शाला और जुगी के बच्चों को पढ़ाते हैं। बस उनका कान खड़ा हो गया। बोले अच्छा आप DIYA Delhi से जुड़े हुए हैं? तो बोले हाँ। अब इस पे ही चर्चा चलने लगा कि अच्छा क्या करते हैं, क्या पढ़ाते हैं, नहीं पढ़ा, और one of the highest marks उनको दिया गया, और उस, उस इंटरव्यू के ही बदौलत उनका सिलेक्शन हुआ। ये क्या था? ये प्रकृति का साथ था। आपने बोया है तो आप काट रहे हैं।
हम आज जहां भी हैं उसमें सौ परसेंट अगर सफलता हम बताएं तो परम पूज्य गुरुदेव जो पीछे दिख रहे हैं, वंदनीय माता जी जो पीछे दिख रही हैं, श्रद्धेय डॉक्टर साहब विवेकानंद दिख रहे हैं, इनका ही योगदान है हमारे जीवन में। इनके विचारों को हमने अपनाने का प्रयास किया तो जीवन जो है ना निहाल हो गया। मैं बता रहा हूं आपको, आपका भी जीवन निहाल हो जाएगा। आप एक घंटे बोइए। अब सवाल है क्या बोएंगे? हम क्या बो सकते हैं? हम बो सकते हैं कि आज का सबसे जो अनिवार्य आवश्यकता है वो ये है कि आज के युवा दलदल में फंस गए हैं। ये युवा कहते हैं ना कि भारत में सिक्सटी परसेंट युवा है, सिक्सटी फाइव परसेंट युवा है। अगर वो गलत दिशा में चले गए तो वही युवा विस्फोट कर जाएंगे, वही युवा मानव बम बन के नुकसान करेंगे। और उसी को अगर सही दिशा लगा दिया जाए, सृजन में लगा दिया जाए, तो वो उद्धार कर देंगे कितने समाज, देश और पता नहीं क्या क्या करते हुए चले जाएंगे। मानते हैं ना? तो हमारी जिम्मेदारी है कि उन युवाओं को दलदल से बाहर निकालना। एक हाथी दलदल में फंस जाए तो उसको घोड़ा गधा नहीं निकाल सकता, उसको हाथी ही निकाल पाएगा। अगर एक युवा दलदल में फंस जाए तो हम और आप निकालेंगे, कोई बाबा जी आके नहीं निकाल सकते। बाबा जी बोलेंगे तो सुनेगा भी नहीं उसकी बात। यहाँ आकर के कोई बाबा जी प्रवचन देना तो आप लोग धीरे से निकल लीजिएगा, अरे छोड़ो बाबा बनाने के चक्कर में बैठा हुआ है। और यहाँ तो आपको पता है कि भैया तो सब जानते हैं हमारे अंदर की बात, खग जाने खगी के भाषा, कहाँ दिक्कत है, कहाँ परेशानी है, कहाँ नट बाल्टू ढीला है आपका, कहाँ गंदगी मचा हुआ है अंदर में, वो सब जानते हैं। हमसे कुछ नहीं छुपा, मैं बताता हूँ, कुंडली बनाता हूँ, मैं चेहरे देख के बता दूंगा आज क्या क्या सोचे हैं और कल क्या क्या किए थे आप, सब पता है। ठीक है, तो ऐसा मत कीजिएगा, लाइन लगा दीजिएगा मेरे पास, जरा मेरा भी देख लीजिए भैया, मेरा भी देख लीजिए, तो मामला गड़बड़ हो जाएगा क्योंकि हमको सब पता है। ठीक है, इसलिए हमसे हाथ वाथ मत दिखाइए, चेहरा देख, चेहरा ही देख के हम बता सकते हैं आप लोगों का हाल। तो मैं कह रहा हूं कि अभी सौभाग्य है अपना, अभी सौभाग्य है अपना कि, कि युवाओं को दलदल से निकालना। और देखिए एक बड़ा सौभाग्य क्या है कि हम सभी का एक DIYA Delhi का एक मेगा इवेंट होता है युवा अभ्युदय, हर एक साल, और मतलब उसका तो आमूल चूल परिवर्तन होता है। जो भी एक बार आ गया युवा अभ्युदय जो इवेंट है वो क्या करता है, बीज डालता है युवाओं में। एक बार बीज चला गया, उसके बाद उसमें खाद पानी डाल के उसमें पौधे लगाना, फूल आना, फल आना, फल आने में टाइम लगता है लेकिन आएगा। लेकिन जब युग बदलेगा, एक बदलाव होगा, तो आपको भी ध्यान रहेगा कि हमने भी, हमारी भी बड़ी भूमिका रही थी, हमने भी एक ईंट लगाया था इसमें। तो किस तरह से आप अपना योगदान निभा सकते हैं? दो चीज है माध्यम। एक माध्यम समयदान, एक घंटे का समयदान चाहिए आपका, इससे बड़ा दान कुछ नहीं है।
और दूसरा अंशदान, जितना भी संभव हो सके ना। आप लोग देखिए, आज हर एक व्यक्ति का एक एक ये होता है, क्षेत्र होता है, कुछ लोगों से संपर्क होता है। तो इतना बड़ा कार्य हो रहा है तो आप मान के चलिए कि 20 से 25 लाख का खर्च है और हमारे पास कोई इनकम तो है नहीं, मैं कहाँ से लाऊंगा। कोई बिजनेस बिजनेसमैन, उद्योगपति, कोई सोनू सूद तो हमको पैसा देता नहीं। आपको बता रखें कि सोनू सूद जिसका सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हम लोग कभी कभी ये करते हैं, नहीं तो एक रुपया हम किसी से नहीं लेते। हमारा जो चलता है वो एक मुट्ठी अंशदान पे और समयदान पे, इसी दो भाव पे चलता है। तो आप लोग जरूर इसमें कुछ ना कुछ अंशदान करिए। आपके आपसे नहीं हो पाता है, आपको किसी जानते हैं, किसी से बात कर सकते हैं, उनको बोल सकते हैं कि भैया ऐसा है कि इतना बड़ा कार्यक्रम हो रहा है, कुछ ना कुछ अंशदान जरूर करिए। युवाओं के लिए दिल्ली में इतना बड़ा कार्यक्रम हो रहा है। कोई लोग पांच हजार का संकल्प लेते हैं, कोई दस हजार का संकल्प लेते हैं, कोई पचास हजार का लेते हैं, कोई कुछ लेते हैं, अपने हिसाब से लोग संकल्प लेते हैं। तो आपके मन में भी जितना भाव आए, मन ही मन एक संग, देखिए यहाँ कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, नहीं भी दीजिएगा तो क्या ही फर्क पड़ेगा, ये तो भगवान का काम है, किसी न किसी से करा लेंगे। गुरुदेव कहते हैं कि बेटा हम तो हमारा हम क्या है ना कि पॉकेट में डालते हैं और निकालते हैं, तो जिसने भी बोया वो हजार गुना वापस पाया, तो जो बोएंगे वही पाएंगे। अगर अंशदान आप बोएंगे तो पैसे की कभी किल्लत नहीं रहेगी आपकी, ये हमारा गारंटी है। अच्छे कार्यों में बोएंगे तो नहीं होगा कभी, ये तो गारंटी हम दे सकते हैं। गुरुदेव का आश्वासन तो है ही, लेकिन हम दे सकते हैं कभी आप किल्लत में नहीं रहिए। तो एक संकल्प मन ही मन आप लोग ले लीजिए कि हम इतना तो अंशदान करवाएंगे। आपका लिमिटेशन है, हम जानते हैं, आप सभी का एक लिमिटेशन है, जितना संभव होगा करेंगे ही आप। तो कैसे कर सकते हैं? तो पहला चीज तो ये है कि आप लोग युवा अभ्युदय 2024 के ग्रुप में आप जुड़े हैं या नहीं जुड़े हैं। अगर जुड़े हैं तो उसमें अंशदान का डिटेल आ जाएगा, उसके माध्यम से आप कर सकते हैं अंशदान, ठीक है। कुछ दिन में, एक दो दिन में शेयर कर दिया जाएगा उस ग्रुप में। अगर आप नहीं है ग्रुप में तो अपना नाम और नंबर यहाँ शेयर कर दीजिए, आपको उस ग्रुप पे ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। व्हाट्सएप नाम और नंबर इस ग्रुप में मैसेज में डाल दीजिए, आपको ऐड कर दिया जाएगा। वहां आपको आ, ये मिलेगा, आ, ये अकाउंट का डिटेल मिल जाएगा, आपको जितना डालना होगा आप डाल दीजिएगा और उसमें मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है। एक बात। दूसरी बात यह है कि समयदान में, जैसा कि हमारे आदर्श जी अभी आपको बता रहे थे कि जो दिल्ली में है, तो जो दिल्ली में है उनसे हमने रिक्वेस्ट किया है कि थोड़ा सा समयदान कर सकते हैं मुखर्जी नगर दिल्ली यूनिवर्सिटी आकर के, और जिनको पता नहीं है उनको कांटेक्ट नंबर दे दिया जाएगा आदर्श जी का, आप आदर्श जी से कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ एक हफ्ते का भी समयदान कर सकते हैं। हमारे यहाँ यहाँ खाने की, रहने की हर एक चीज की व्यवस्था है यहाँ मुखर्जी नगर में, जो भी समयदान करना सक, करना चाहते हैं वहाँ आ सकते हैं। जो मान लीजिए दिल्ली से बाहर है वो आ, एक घंटे का समय दान कर सकते हैं फॉलो अप करके। जैसे मान लीजिए बहुत सारे लोग आए हुए थे पहले भी, उनको फॉलो अप करके जो है उनको हम इनवाइट कर सकते हैं इस कार्यक्रम में कि आप जरूर आइए, आप आना चाहते हैं तो इसमें रजिस्टर कर लीजिए, ठीक है। वह हमारी टीम बताती रहती है बीच बीच में मीटिंग करके। तो दो तरीके से आप कर सकते हैं। तीसरी बात, आप अगर आना चाहते हैं दिल्ली, ठीक है, आई मीन उस कार्यक्रम को अटेंड करने के लिए, तो चूंकि क्या है कि जो समयदान देना चाहते हैं उसके लिए व्यवस्था है यहाँ, लेकिन एक दो दिन के लिए जो आना चाहते हैं तो उनसे हमारा रिक्वेस्ट यही रहेगा कि आपके मित्र होंगे, आपके कोई और होंगे, उनसे आप संपर्क करके दिल्ली, हर एक व्यक्ति का कोई ना कोई होता ही है दिल्ली में, आप उनसे संपर्क करके आप आ सकते हैं और इस कार्यक्रम को जरूर अटेंड करिए आप लोग। हमारी दिली इच्छा है कि आप सबको वर्चुअल ही देख देख के हम काम चलाते हैं। जब फिजिकली जुड़ेंगे तो हृदय से जुड़ते हैं, वैसे भी हृदय से ही जुड़ रहे हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन आपको देख के हमको बड़ी प्रसन्नता होती है, जो बात है, ठीक है। आप ये समझिएगा, ये मान के चलिएगा वाकई ये परिवार है हमारा, गायत्री परिवार जो गुरुदेव ने नाम रखा है ना, ये कोई ऐसे ही नहीं रख दिया। आप हमारा परिवार हैं, आप हमारे भाई हैं, आप हमारी बहन हैं। कभी कुछ भी रहेगा तो पूरी टीम है आपके साथ, कोई चिंता का बात नहीं। आप सभी को देख के देखिए मन तो बहुत होता है, सबसे मिलने का मन होता है, बहुत मन करता है आप सभी से मिलने का, लेकिन लिमिटेशन है, एक लिमिटेशन है, है ना। कोई बात नहीं, जब भी मिलेंगे। हमारा तो सबसे खुश खुश का दिन तो वो होता है जिस दिन आप सेलेक्ट हो जाइएगा ना, उस दिन हमको रात में नींद नहीं आता है। अपने ग्रुप से जो लोग सेलेक्ट हो जाते हैं तो हमसे ज्यादा खुशी सर किसी को मिलेगा नहीं, इतना हमको अच्छा लगता है। आप लोग जरूर सफल होइएगा। हम परम पूज्य गुरुदेव वंदनीय माता जी से प्रार्थना करते हैं। और डेली हम आप सभी के लिए क्या करते हैं पता है आपको, आइडिया नहीं होगा, जो भी आप जुड़ते हैं यहाँ, आपको हम बता दें कि आपके लिए हम यज्ञ की आहुति देते हैं। आहुति समझते हैं? यज्ञ जो होता है ना, मतलब जैसे मान लीजिए आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, मुझे पता नहीं है कि आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, तो आपके लिए भी हम आहुति देते हैं कि आपका स्वास्थ्य ठीक हो जाए। हम हम आपके लिए आहुति देते हैं कि आपको सद्बुद्धि आ जाए। सद्बुद्धि मतलब समझते हैं, मतलब डिसीजन मेकिंग आपकी ठीक हो जाए, ठीक है। डिसीजन मेकिंग ठीक हो जाएगा तो आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ठीक है, बहुत अच्छा लगा आप सबसे बात करके, और आप हमारे परिवार के सदस्य हैं, तो कुछ भी बात होती है ना तो अपने परिवार के बीच में ही किया जाता है, कहीं और नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इसलिए हम आप सभी से साझा करते हैं। और ये सैटरडे का जो आ, ये है, सैटरडे का जो ये अपना वे रहता है, ये तो अपनों से अपनी बात रहती है, ठीक है। तो बहुत धन्यवाद आप सभी का। और चूंकि भावना में बह गए, हमको नौ बजे का कहीं कोई और मीटिंग अटेंड करना था, लेकिन आप लोगों के साथ आते हैं तो थोड़ा बह जाते हैं, ठीक है। कोई बात नहीं, फिर मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, प्रणाम, नमस्कार।
हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद मनीष भैया जी आपका, हम सभी का मार्गदर्शन करने के लिए और हमें सही पथ दिखाने के लिए। अब आप सभी का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ आज के इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। कार्यक्रम की समाप्ति करते हुए मैं कुछ प्रेरणादायक पंक्तियाँ आप सभी को सुनाना चाहूँगी कि काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए, ये जिंदगी तो जी लेते हैं सभी, जिंदगी जियो तो ऐसी कि मिसाल बन जाए। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आज के इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। धन्यवाद। अब मैं कार्यक्रम की समाप्ति करती हूँ।